Salman Khan किस तरह सेट पर हीरोइन के सिक्योरिटी गार्ड बन जाते हैं, कैसे शूटिंग के दौरान सलमान एक्ट्रेस की सुरक्षा की जिम्मेदारी लेते हैं, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। Salman Khan shooting के दौरान एक्ट्रेस को कभी दिक्कत नहीं होने देते, मेकर्स की हर बात का ख्याल रखते हैं। बड़े स्टार्स वाले नखरे Salman Khan बिल्कुल भी नहीं दिखाते। ये सुनकर बहुतों को यकीन नहीं होगा, लेकिन सलमान के साथ काम करने वाले इसी तरह का दावा करते हैं। ये ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने बॉलीवुड में बहुत ज्यादा हिट मूवी दी हैं और सलमान की बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं। बताया जा रहा है Salman Khan shooting के दौरान हीरोइन के गार्ड्स बन जाते हैं, किसी तरह की दिक्कत उन्हें ना हो, इसलिए सलमान दीवार की तरह खड़े होकर प्रोटेक्शन देना शुरू कर देते हैं। इस बात का खुलासा Raveena Tandon ने किया है। Raveena का कहना है कि एक बार Salman Khan और Sanjay Dutt मेरी सुरक्षा के लिए तुरंत खड़े हो गए थे। वो उस दौरान सिक्योरिटी गार्ड बन गए और फिल्म के सेट पर सिक्योर महसूस कराया। Raveena Tandon का कहना है कि पुराने दिनों में बहुत ज्यादा सुरक्षा नहीं होती थी, तो Salman Khan के होते हुए किसी तरह की परेशानी भी नहीं होती थी। वो हीरोइन की पर्सनल लाइफ की रिस्पेक्ट करते थे, साथ ही अपने रिस्क पर कुछ भी उल्टा सीधा नहीं होने देते थे। Raveena Tandon का यह दावा सलमान के लिए इज्जत बढ़ाने वाला है। Salman Khan के साथ अगर कोई लड़की शूटिंग कर रही है और उसे कोई गलत तरीके से घूर रहा है तो सलमान उसे बर्दाश्त नहीं कर पाते, और ऐसा ही हुआ था katrina kaif के साथ। katrina kaif एक बार शूटिंग के दौरान शॉर्ट्स पहनकर शूटिंग कर रही थीं। उनके साथ बैकग्राउंड डांसर ने भी वैसी ही ड्रेस पहन रखी थी। बताया जा रहा है कि इस दौरान कैट को देखने की किसी की हिम्मत नहीं थी, लेकिन बाकी डांसर्स अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे थे। ये देखकर सलमान को बहुत ज्यादा बुरा लगा और उन्होंने katrina kaif समेत पूरी स्टार कास्ट को ड्रेस चेंज करने के लिए कह दिया। शुरुआत में कटरीना को सलमान का यह तरीका रास नहीं आया, लेकिन जिस मकसद के साथ उन्होंने इस कदम को उठाया उसे लेकर बाद में तारीफ की गई। सलमान के इस एफर्ट को समझकर सबने उनकी तारीफ की, वरना ऐसा बहुत कम होता है जब बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटी एक साथ इतने लोगों का ध्यान रखती हों। हालांकि सलमान के मामले में बात बिल्कुल अलग है। Salman Khan shooting के दौरान जैकलिन फर्नांडिस का बहुत ख्याल रखते हैं। एक बार उनकी तबीयत खराब हो गई तो सलमान ने शूटिंग को ही कैंसिल करवा दिया। इस दौरान सेट पर हर कोई पहुंच चुका था, केवल सलमान के वहां आने का इंतजार किया जा रहा था। इसी दौरान धूप की वजह से जैकलिन की तबीयत बिगड़ गई। मेकर्स नहीं चाहते थे कि शूटिंग डिले करके लॉस उठाना पड़े, लेकिन जैसे ही इसकी जानकारी सलमान को लगी तो उन्होंने बिना देरी किए जैकलिन को हेल्थ पर फोकस करने को कहा। इस दौरान सलमान ने अपने हिस्से की शूटिंग पूरी की और पैसे भी बर्बाद नहीं होने दिए। दोस्तों, Salman Khan जिस तरह सेफ्टी और सिक्योरिटी बनकर हीरोइंस के लिए खड़े हो जाते हैं, क्या कोई और ऐसा कदम उठा सकता है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें।